कानपूर में दरोगा की बेटी के साथ कोई घटना से आक्रोसित सपा की महिला सभाने सरकार के खिलाफ जुलूस निकाला सहर के नगर अध्यक्ष मोहिन खान ने योगी सरकार पर निशाना साथते हुए बीजेपी मुक्त प्रदेश बनाने की बात कही मैं दीपा यादो समाजवादी पार्टी नगर महिला सभा देक्ष आज हम लोगोंने प्रदेश सरकार का पुतला फुका है और जो भी घटना बलतकार की हो रही है अभी कल 25 बेटी के साथ 4 लरकों ने बलतकार किया उन्नाओ में आगरा में एक दलित बच्छी के साथ पे बलतकार हुआ उसको जला दिया गया इस तरह की तमाम घटनाएं जो योगी सरकार में रोज हो रही है उसकी हम कड़ी औगोर निंदा करते हैं और योगी सरकार परखास करने की मांग करते हैं योगी सरकार हर महिलाओं की सुरक्षा में बिल्कुल विफल हैं तीन तलाक के मुद्दे दुनिया के मुद्दे उठा के सत्ता में आना तो चाहते हैं लेकिन हमारी सुरक्षा का दायत उनके अधिकार नहीं बनता है